नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है उदित छाबड़ा, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल proxy Gyan में। दोस्तों, अगर आप अपने स्मार्टफोन में Google Maps को ओपन करें तो आपको कुछ इस तरीके का व्यू दिखता है। जैसे मैंने यहाँ पे पीजीआई चंडीगढ़ का Google Maps का व्यू लिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पंजाब यूनिवर्सिटी के बारे में आप देख सकते हो, आप पीजीआई को देख सकते, पीजीआई चंडीगढ़ जो हॉस्पिटल है उसको देख सकते हो। बट अगर आप कहो कि आपको प्रॉपर एक व्यू चाहिए, है ना, आपको प्रॉपर स्ट्रीट व्यू चाहिए, आपको प्रॉपर जो बिल्डिंग्स वगैरह हैं उनका आपको व्यू चाहिए, वो, वो जो feature था, वो जो चीज़ थी अभी तक आपको अवेलेबल नहीं थी इंडिया में। बट अब क्या होने जा रहा है, अब इस चीज़ को इंडिया में अवेलेबल कराएगा Google through google street view. ठीक है, हालांकि ये देखा जाए तो Google Street View ऑलरेडी कुछ देशों में अवेलेबल है, इंडिया में अवेलेबल ये नहीं था, बट अब इनिशियल के कुछ, इनिशियली कुछ शहरों में इसको अवेलेबल कराया जा रहा है। इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि Google Street View होता क्या है, है ना, इसमें किस तरीके से जो street view है वो दिखाया जाता है एप्लीकेशन में, और इंडिया में ये अभी तक क्यों अवेलेबल नहीं था। इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। But before we proceed further, I have a question for all of you. Which state district administration has given orders to bring all sources of water under geo tagging with a view to protecting them? Options आपके सामने हैं। I would want कि आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर करें कमेंट सेक्शन में। सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। तो अभी देखो बेसिकली हुआ क्या है, Google Street View जो है इंडिया के 10 शहरों में अवेलेबल होने जा रहा है, और ये एक्सपेक्टेशंस हैं कि साल के एंड तक इसको और 50 शहरों में अवेलेबल करा दिया जाएगा। अब इसमें जो Google Street View जो है ये ऑलरेडी 2007 से शुरू हो चुका था, हो चुका है आई मीन टू से, और दुनिया में 100 कंट्रीज़ में वेरियस सिटीज़ में ये अवेलेबल है। और इसमें क्या होता है बेसिकली एक 360 डिग्री इंटरेक्टिव panoramic व्यू दिया जाता है। मतलब 360 डिग्री जो है इंटरेक्टिव पैनोरमा feature होता है Google Maps में, उसके थ्रू आप जो वेरियस लोकेशंस हैं उनको आप डिटेल में देख सकते हैं। स्ट्रीट्स जो होती हैं, जो बिल्डिंग्स होती हैं, उनको इन डेप्थ आप देख सकते हैं कहीं पे भी बैठकर। ठीक है, अब इंडिया में जो ये अवेलेबल कराया जा रहा है Google Street View, इसमें जो इमेजेस को यूज़ किया जाएगा वो थर्ड पार्टी से ली जाएंगी। ये मैं आपको बताऊंगा आगे जाके कि थर्ड पार्टी से कैसे ली जाएंगी। और ये जो थर्ड पार्टीज़ अवेलेबल कराने जा रही हैं गूगल को ये इमेजेस, वो जो नेशनल जियो स्पेशल पॉलिसी है 2021, देखो लास्ट ईयर फरवरी में ये पॉलिसी आई थी, उसके बाद अब जो इमेजेस हैं गूगल जो थर्ड पार्टी कंपनीज़ हैं उनसे लेगा और street view अपनी जो feature है Google Street View उसमें अवेलेबल कराएगा। अब बेसिकली यहाँ पे हम ये जानना चाहेंगे, आप सब जानना चाहोगे कि Google Street View होता क्या है। तो देखो बेसिकली इसमें क्या होता है, एक स्पेशल कैमरा होता है उसको माउंट किया जाता है एक व्हीकल पे, या फिर आप कह सकते हो कि एक फिज़िकली एक मैन, एक इंसान चलता है, उसकी पीठ पे एक बैग में ये कैमरा लगाया जाता है और वो पूरे शहर के चक्कर लगाता है। जैसे आप ये देख सकते हो, ये गाड़ी है, उसके ऊपर कैमरास को माउंट किया गया। एक और इमेज है मेरे पास जिससे आपको और बेटर आइडिया होगा कि किस तरीके से Google Street View में जो इमेजेस कैप्चर करी जाती हैं वो कैसे करी जाती हैं। ठीक है, गाड़ी के ऊपर एक कैमरा माउंट करके वो जो गाड़ी होती है पूरे शहर में घूमती है और इमेजेस को कैप्चर करती है। और उसके बाद क्या होता है, जो जितनी भी इमेजेस होती हैं उनको पैच कर दिया जाता है और उसके बाद यूज़र को अवेलेबल करा दिया जाता है ताकि यूज़र इस चीज़ को यूज़ कर सकें और ज़्यादा बेटर व्यू देख सकें वो जो वो जो स्ट्रीट्स वगैरह होती हैं उनका। ठीक है, और ऑब्वियसली Google Maps जो हैं एंड्रॉयड ऐप्स में भी अवेलेबल होता है और आईओएस मैप्स में भी ये अवेलेबल होता है feature. अब ये आप देख सकते हो इस तरीके का, जब आपको street view दिखेगा ना किसी भी एरिया का तो वो इस तरीके का दिखेगा। जैसे यहाँ पे आप एक बिल्डिंग देख सकते हो, इस तरीके की ही आपको स्ट्रीट Google Street View में वेरियस जो बिल्डिंग्स होंगी या जो रोड्स होंगी उनका व्यू आपको इस तरीके का दिखेगा। अब बात आती है कि अभी तक ये feature जो है इंडिया में अवेलेबल क्यों नहीं था। देखो 2011 में क्या हुआ था, बैंगलोर सिटी बैंगलोर सिटी में पुलिस ने इस तरीके की ही गूगल के एक व्हीकल को रोका था जो अलग अलग लोकेशंस की इमेजेस को कैप्चर कर रहा था। ठीक है, और इससे रिलेटेड कोई पॉलिसी भी नहीं थी उस टाइम पे कि इमेजेस को इस तरीके से कैप्चर किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। तो गूगल ने डिसाइड किया था कि वो फर्दर इस street view के साथ इंडिया में प्रोसीड नहीं करेंगे इस feature के साथ। ठीक है, हालांकि देखा जाए तो इंडिया में कुछ कंपनीज़ हैं जो ऑलरेडी इस तरीके से जो मैप्स वगैरह है वो अवेलेबल करा रही हैं। For example वॉनडोबो and map my map my India जैसी कुछ कंपनीज़ हैं जो इमर्सिव विजुअल मैप्स को अवेलेबल करा रही है। अब बात आती है कि यहाँ पे जो street view का feature है वो कैसे लाया जा रहा है। तो जैसा मैंने आपको अभी बताया, हमारे सरकार ने last year national geo spatial policy को इंट्रोड्यूस किया था। अब इस पॉलिसी के थ्रू क्या होगा, जो गूगल होगी वो जो थर्ड पार्टी कंपनीज़ हैं, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो Tech Mahindra और मुंबई बेस्ड Genesys इंटरनेशनल जो हैं, ये क्या करेंगी, ये इमेजेस को कैप्चर करेंगी। क्योंकि इंडियन कंपनीज़ हैं तो ये इमेजेस को कैप्चर करके ये इमेजेस किसको दे देगी, गूगल को दे देंगी। तो इससे क्या होगा, जो डेटा वगैरह होगा ना वो इंडिया में ही रहेगा, है ना। डेटा थर्ड पार्टीज ओन करेंगी और वो डेटा भी कहाँ रहेगा, इंडिया में रहेगा, डेटा इंडिया के बाहर नहीं जाएगा। तो इसका एक तो ये फ़ायदा है। अब बात आती है कि इसकी लिमिटेशंस क्या हो सकती हैं, है ना। देखो ऑब्वियसली अगर किसी चीज़ के फ़ायदे हैं तो उस चीज़ की कुछ ना कुछ लिमिटेशंस भी होंगी। तो जान लेते हैं कि इसकी लिमिटेशंस क्या हैं।
तो देखो इसमें मान लो कि अगर जैसे Google Maps होते हैं ना, उससे आप किसी भी जगह की लोकेशन वगैरह आप देख सकते हो, आप रास्ता वगैरह जान सकते हो, बट ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आप रास्ता वगैरह जान सकते हो, आप कुछ प्रॉपर व्यू वगैरह नहीं देख सकते। अब street view में क्या होगा, आप हर चीज़ की जो हर बिल्डिंग वगैरह है उसको प्रॉपर देख सकते हो, है ना। तो इससे क्या होता है, इससे प्राइवेसी इश्यूज़ भी आ जाते हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि मान लो कुछ सेंसिटिव प्लेसेस हैं जिनकी इमेजेस को गवर्नमेंट नहीं शो करना चाहती, है ना, सिक्योरिटी एजेंसी शो नहीं करना चाहती। फॉर एग्जांपल जैसे मान के चलो किसी सिटी में कोई कैंटोनमेंट एरिया है, है ना, आर्मी का एरिया है, उसकी इमेजेस नहीं दिखाना चाहती, तो वो भी इसमें अवेलेबल हो सकती हैं। अब इसमें देखा जाए तो ये यूज़र्स को जो है किस तरीके से हमें हेल्प कैसे करेगा, है ना, हमारे लिए क्या एज क्या एडवांटेज होगा Google street view street view का। तो देखो एडवांटेज ये होगा कि हम अगर मान लो हमें किसी लोकेशन में घूमने जाना है, है ना, तो या फिर मान लो हमें किसी हम किसी सड़क से हम जाना चाहते हैं तो हम देख सकते हैं कि वो प्रॉपर सड़क कैसे की है। अभी के लिए क्या होता है, मान लो आपको एक एक शहर से दूसरे शहर जाना है या एक जगह से दूसरी जगह जाना है, तो Google Maps में आपको सिर्फ ट्रैफिक के बारे में दिख जाता है थोड़ा बहुत, ठीक है, जहाँ जहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा होता है वहाँ पे रेड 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 आपको शो होगा और जिससे ये पता लगेगा कि वहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा है। इसमें क्या होगा, आप रियल टाइम देख सकते हो कि उस पर्टिकुलर लोकेशन पे अगर ट्रैफिक है तो कितना जाम कितना लंबा है, है ना, आप प्रॉपर देख सकते हो सारी चीज़ों को, ठीक है। और इसके अलावा ऑब्वियसली जहाँ पे आप जा रहे हो डेस्टिनेशंस को आप एक्सप्लोर कर सकते हो, लोकल बिजनेस बिजनेसेस जो हैं उन सारी चीज़ों को आप देख सकते हो। अब बात आती है कि इसके साथ और इश्यूज़ क्या हो सकते हैं। तो इश्यूज़ क्या हो सकते हैं इसके साथ, इसके साथ प्राइवेसी का इशू हो सकता है, है ना। जैसे ऑब्वियसली street view क्या दिखाएगा, गाड़ियाँ भी दिखाएगा, गाड़ियाँ दिखाएगा तो गाड़ियाँ की नंबर प्लेट्स भी दिखेंगी। इसके अलावा एक पर्सन की फ़ोटो भी क्लिक होगी, मान लो वो पर्सन अपनी फ़ोटो नहीं दिखाना चाह रहा तो ऑब्वियसली बात है वो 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 भी उस फ़ोटो में आ जाएगा, है ना। तो इससे वेरियस जो होते हैं प्राइवेसी इश्यूज हो सकते हैं। और ऑब्वियसली जैसा मैंने आपको बताया जो सेंसिटिव लोकेशंस होती हैं जैसे कैंटोनमेंट वगैरह के एरियाज़ होते हैं, उन वो सारी जो बिल्डिंग्स होंगी उनकी इमेजेस भी इसमें शो हो जाएंगी, ठीक है। अब अगर देखा जाए इंडिया के अलावा दुनिया में और भी देश हैं, जैसे ऑस्ट्रिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जर्मनी हो गया, जहाँ पे ये इनिशियली स्टार्ट हुआ था, फिर बंद हो गए और अब दोबारा से Google Street View उन कंट्रीज़ में क्या करने जा रहा है, कम बैक करने जा रहा है। तो देखते हैं इस इसे किस तरीके से इम्प्लीमेंट और अच्छे तरीके से किया जाएगा इंडिया में, ताकि जो प्राइवेसी कंसर्न्स हैं वो भी सॉल्व किए जा सकें। अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग में पूछा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटका। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और मिलते हैं हम आपको एक और नॉलेजेबल कंटेंट वीडियो के साथ अगले लेक्चर में। Thank you.